Good morning everyone and welcome to online study system of CR International School. Dear student, how are you and how was your exam? I hope सभी का एग्ज़ाम अच्छा था। कुछ कंफ्यूजन चल रही थी आपके माइंड में, सो, प्लीज़ अपने चैप्टर्स को अच्छे से पढ़िएगा। आपका वो गवर्नमेंट की पॉलिसी के बारे में डिस्कस किया गया है। तो जूट पॉलिसी है, that is a different. अभी हमारा कुछ डिस्कशन चल रहा था आपका जूट पॉलिसी के लिए, तो आप अगर आप चेक करेंगे तो उसके आंसर आपको बिल्कुल थोड़ा डीपली स्टडी करेंगे तो वो प्रॉपर आंसर आपको मिलेंगे। आपको गवर्नमेंट ने क्या किया that is different, लेकिन जो जूट पॉलिसी के अंदर जो रूल्स लागू किए गए हैं वो डिफरेंट है। तो एक बार इसको ज़रूर एक बार चेक कर लीजिएगा, तो इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए। और वैसे भी मैंने आपको बोल दिया आपका don't worry, अगर आपको लगता है कोई कन्फ्यूजन है तो I will give marks into the both, मैं दोनों तरह के जो आंसर उन पर आपके आपको मार्क्स दे देंगे आपका। ओके, चलिए अब हम आज के पॉइंट में पढ़ते हैं आपका। कल हमने तो आपका क्लासेस हुई नहीं थी आपका, day before yesterday what we did about, हमने क्या किया था, हमने डिस्कस किया था नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज़ के रिकॉग्नाइजेशन के लिए क्या रिक्वायरमेंट होती है और इसकी क्या इंपॉर्टेंस है। आज हम जो बात करने वाले हैं अलग से हमने आपका स्टेट पॉलिटिकल पार्टीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे कि स्टेट पॉलिटिकल पार्टी क्या होती है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस होती है आपका, और किस तरह की पॉलिटिकल पार्टी को हम लोग स्टेट पॉलिटिकल पार्टी का दर्जा दे सकते हैं, यानी कि कौन सी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है, क्या इसके लिए भी कोई रूल्स हमारे पास बने हुए हैं कि, कि उसको हम स्टेट पॉलिटिकल पार्टी कहेंगे, क्या कोई क्राइटेरिया हमारे पास है, तो हम लोग उस क्राइटेरिया को ज़रूर डिस्कस करेंगे कि, कि कोई भी कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को हम लोग नेशनल पॉलिटिकल पार्टी कह सकते हैं और कौन सी जैसी पॉलिटिकल पार्टी है जिसको हम लोग स्टेट पॉलिटिकल पार्टी का दर्जा हम लोग दे सकते हैं। चलिए, तो इसमें लोग सबसे पहले डिस्कस करते हैं आपका आज का टॉपिक स्टेट पॉलिटिकल पार्टीज़ के रिकॉग्नाइजेशन के लिए हमें क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशन को कंप्लीट करना पड़ेगा। अभी हम पहले इसकी इंपॉर्टेंस के बारे में जानते हैं। आपको अभी स्टेट पॉलिटिकल पार्टी होती क्या है। Other than national political party, जितनी भी हमारे पास नेशनल पॉलिटिकल पार्टियाँ उनके अलावा जितनी भी किसी कंट्री के अंदर पॉलिटिकल पार्टियाँ होती हैं वो आपकी स्टेट पॉलिटिकल पार्टीज़ कहलाएंगी आपकी। जैसे हमने डिस्कस किया था आपका जो नेशनल पॉलिटिकल पार्टी होती है उसको हम लोग रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटिकल पार्टीज़ कहते हैं, यानी कि उसको मान्यता दी गई है आपकी इलेक्शन कमीशन के द्वारा। तो इसी तरह से जो स्टेट पॉलिटिकल पार्टियाँ होती हैं उनको हम लोग कहते हैं रीजनल पॉलिटिकल पार्टियाँ। रीजनल पॉलिटिकल पार्टियाँ मतलब हर एक क्षेत्र में अलग अलग तरह की जो पॉलिटिकल पार्टियाँ बनी हुई वो रीजनल पॉलिटिकल पार्टियाँ हम लोग कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे हरियाणा का मैंने बार बार आपको एग्जाम्पल दिया, आपका जेजीपी है हमारी रीजनल पॉलिटिकल पार्टी है। पंजाब में आप जाएंगे तो अकाली दल है, वो आपका रीजनल पॉलिटिकल पार्टी है आपका, ठीक है। इसी तरह से समाजवादी पार्टी है हमारे पास, ये रीजनल लोकल पार्टी हमारे पास है, यूपी की हमारे पास है। इसी आपका डीएमके, ठीक है। इसी तरह से हमारे पास और भी बहुत सारी जो हमारे लोकल पॉलिटिकल पार्टी है आपके, वो आपके सिर्फ आपको नाम याद रखने हैं, आपको कोई भी आपसे क्वेश्चन डिस्क्रिप्टिव नहीं पूछता आपका कि पूछ ले आपसे भाई जेजीपी की पॉलिसीज़ के बारे में बताइए, ऐसा आपके सिलेबस में नहीं दिया गया है आपका। हाँ, सिर्फ आपसे ये पूछा जा सकता है आपके किसी भी चार जो रीजनल पॉलिटिकल पार्टी है उनके नाम बताइएगा आपका, ठीक है। तो जो नेशनल पॉलिटिकल पार्टी है उनको छोड़ने के बाद जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियां बचती हैं उनको हम लोग रीजनल पॉलिटिकल पार्टी कह सकते हैं आपको, या फिर स्टेट पॉलिटिकल पार्टीज कह सकते हैं। इसको स्टेट पॉलिटिकल पार्टी इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि ये हर एक स्टेट में अवेलेबल नहीं होती। अगर हर एक जगह अवेलेबल हो जाएंगी फिर तो आपके नेशनल पॉलिटिकल पार्टी बन जाएगी। ये एक स्टेट या कुछ स्टेट तक ही सीमित हो सकती हैं आपका, इसलिए इनको स्टेट political party भी कहा जाता है। ये एक पर्टिकुलर स्टेट के अंदर होती है, इसलिए भी इनको हम लोग स्टेट political party कहते हैं आपका। Regional outlook but plays very important. देखिए अब इसके क्या इंपॉर्टेंट, रीजनल पार्टियां होती हैं उनके क्या महत्व है, why these are so important, हम इनको इतना इंपॉर्टेंट क्यों मानते हैं आपका। फर्स्ट, रीजनल इन आउटलुक, हमें ये नज़र तो आती है अगर रीजनल political party यानी कि एक पर्टिकुलर छोटे क्षेत्र में आपकी बनी हुई है, but plays very important role into the national politics, क्योंकि ये हमारे जो राष्ट्र की जो पॉलिटिकल पॉलिटिक्स है उसमें बहुत ही अहम रोल निभाती हैं। कैसे निभाती हैं, जैसे आपको बार बार मैंने डिस्कस की है आपकी कि एक इरा चला था आपका 1991 के बाद या उससे पहले हमारे पास जो political पार्टियां रही हैं वो मेजोरिटी के अंदर आती रही हैं आपका, लेकिन उसके बाद ज़्यादातर ये ट्रेंड देखने को मिला है कि जो कोई भी political party है उसको मेजोरिटी नहीं मिले। मेजोरिटी आप समझते हैं शायद से, मेजोरिटी का मतलब होता है आपका कि जो हमारी टोटल लोकसभा की सीटें हैं आपका 543, उसमें से आपका विन करने के लिए 276 सीट के आसपास की हमें रिक्वायरमेंट होती है अगर हमें अपनी गवर्नमेंट बनानी होती है। अगर हम 276 सीट को एक्वायर कर लेते हैं तो हमारे पास क्या कहलाती है आपकी वो जी political party आपका ये मेजोरिटी के साथ आई है और इसको किसी दूसरी political party की ज़रूरत नहीं है। क्लियर। लेकिन अभी क्या होता है आपका, जब political party किसी कोई भी political party इस मेजोरिटी को अटेंड नहीं कर पाती है तो क्या करना होता है आपका, उसको दूसरी political party की हेल्प लेनी पड़ती है। अब ऐसे सिचुएशन में जो रोल निभाती है हमारे पास वो कौन सी हमारे पास अलायंस करते हैं, हमारे पास नेशनल political party क्या करती है आपकी, जो रीजनल political party है उनसे अलायंस करती हैं आपका, ताकि वो लोग गवर्नमेंट बना सके। और इसके साथ साथ क्या होता है हमारा जो रीजनल रिप्रेजेंटेशन है हमारे पास पार्लियामेंट में होते हैं, यानी कि जो डेमोक्रेसी का फीचर होता है आपका कि डाइवर्स कर दीजिए चीज़ों को, बहुत ही ज़्यादा छोटे से छोटे लेवल के कैंडिडेट को या छोटे से छोटे लेवल के इश्यूज़ को पार्लियामेंट तक पहुंचाए ताकि उसका सोल्यूशन निकाला जा सके। तो वो हमारे पास ये रीजनल political पार्टियाँ हमने रीजनल political party help करती है, क्योंकि हमने डिस्कस किया था कि जो लोकल गवर्नमेंट होती है, अभी हमने लास्ट चैप्टर में ही डिस्कस किया था फेडरलिज्म के अंदर ही, कि जो लोकल political party होती है या फिर लोकल लीडर्स होते हैं आपके, वो बेटर जानते हैं कि उस एरिया की प्रॉब्लम क्या है, तो वो हमारी प्रॉब्लम को पार्लियामेंट तक पहुंचा सकते हैं। और उस केस में जो हमारे पास सबसे अच्छा रोल निभा रही है हमारे पास जो हमारी रीजनल political पार्टियां होती हैं या फिर स्टेट political पार्टियां होती हैं, वो इसमें अच्छा रोल निभाती हैं। इसीलिए इनका रोल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस रखता है हमारे पास हमारी पॉलिटिक्स के अंदर। दूसरा, national political parties are compelled to form alliance with this party. जैसे मैंने अभी बोला कि जब कोई भी political party हमारे पास पूर्ण बहुमत से अपनी सरकार नहीं बना पाती है, in that case they need to take help of the regional party. उस केस में उनको क्या करना पड़ता है, they have to take the regional parties help, उनको रीजनल पार्टीज की हेल्प लेनी पड़ती है ताकि वो अपनी गवर्नमेंट को बना सके। इससे क्या होता है आपका, regional party also gets share into the power. इससे क्या होता है, जो political party रीजनल होती है उसको भी आपका पार्लियामेंट में शेयर मिलता है, आपका गवर्नमेंट में बनने में शेयर मिलता है आपका। अब क्या होता है आपका, जो नेशनल political party होती है वो अपने मनमाने ढंग से काम कर नहीं करेगी। अब क्या करेगी आपका, वो वो जो नेशनल पार्टी है वो उस अपनी जो रीजनल पार्टीज के साथ उसने अपना अलायंस किया है उसको भी, उसकी भी सजेशन को मानना पड़ेगा। तो ये एक बेटर है आपका कि, और इससे होता क्या है हमारे पास, जो हमारी डेमोक्रेसी है, strengthening of the federalism and the democracy, जो हमारे हमने पढ़ा कि डेमोक्रेसी की स्ट्रेंथ क्या है, representation of the every people, ये डेमोक्रेसी की क्या है हमारी स्ट्रेंथ है। फेडरलिज्म क्या है, divide the power, federalism power को क्या कर देना आपका डिवाइड करा, जितने ज़्यादा लेवल पे आप डिवाइड करोगे उतना ही अच्छा रिप्रेजेंटेशन लोगों को आएगा। तो ये दोनों ही चीज़ें हमारे पास जो हमारी स्टेट पार्टी है वो क्या करती है आपका क्लियर करती है। Next, making Indian parliament diverse. अब हमारे पास होगा, जब मान लो हमारे पास इंडियन पार्लियामेंट, मान लो एक political party है, वही अगर मेजोरिटी में रहेगी तो फिर रिप्रेजेंटेशन है आपका वो इतना डाइवर्स नहीं होगा। इससे क्या होगा, जैसे एक जम्मू कश्मीर में जो रीजनल पार्टी है उसका मेंबर को जीत जीत कर आती है, एक आपका इधर आसाम है, अरुणाचल प्रदेश है, वहाँ से वहाँ की जो लोकल पार्टी है वहाँ से अगर कैंडिडेट जीत कर आते हैं तो जो हमारी पार्लियामेंट है उसमें अलग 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 तरह रीजन के लोग आएंगे और उनके क्या होंगे आपके, ऑब्वियसली बात है उनका रिप्रेजेंटेशन होगा और वहाँ के लिए रूल्स बनाना क्या हो जाएगा आपका आसान होगा। तो हमारे लिए पार्लियामेंट में डिफरेंट डिफरेंट तरह के कल्चर के लोग वहाँ पे अवेलेबल होंगे और उससे क्या हो पाएगा हमारे पास, हम जो आ, हमारे डेमोक्रेसी का आ, कहते हैं आपका कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन का या हमारे जो डेमोक्रेसी का मेन एम है वो हमारा क्या होता है आपका क्लियर होता है कि हम सबको इंडिया के साथ we are coming together, holding together में हम लोग हमारे पास हैं, तो हम लोग यहाँ पर सब मिलजुल कर रहे हैं। तो ये इस चीज़ को आगे बढ़ाते हैं आपके। अगर हम एग्जाम्पल करें कौन कौन सी हमारे पास लोकल political party है, आपका समता पार्टी है उत्तर प्रदेश में, मुलायम सिंह जी इसके हेड है। शिवसेना उद्धव ठाकरे हो गया आपका, राष्ट्रीय जनता दल बिहार में है, जेजेपी हरियाणा के अंदर है, आईएनएलडी इंडियन नेशनल लोकदल हरियाणा में है, अकाली दल जैसे मैंने बोला आपका पंजाब के अंदर है आपका। तो ये रीजनल political party का एग्जाम्पल, आपने इसमें से किसी भी चार पॉलिटिकल पार्टियों के नाम जरूर याद रखिएगा, क्योंकि आपसे पूछ सकते हैं आपका किसी भी चार पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हमारे पास रीजनल हैं उनके नाम बताइएगा। तो ये था हमारे पास importance of the state political party जो हमारी पॉलिटिक्स में अपना रोल निभाती है। अब हम बात करते हैं आपका कि जो स्टेट political party उसके रिकॉग्नाइजेशन के लिए क्या चाहिए होता है। इससे पहले हमने नेशनल political party के बारे में बात की थी। तो नेशनल political party के बारे में जब हमने बात की थी, हमने बात की थी सिर्फ और सिर्फ जो लोकसभा के इलेक्शन होते हैं उसके बारे में। उसमें उन्हें को सीटें अटेन करनी, सिक्स परसेंट सीट और फोर सीटें, सिक्स परसेंट वोट्स और चार सीटों की रिक्वायरमेंट होती है किसी भी political party को नेशनल political party बनने के लिए। अब हम बात करते हैं एक स्टेट पार्टी किन किन स्टेट्स पर बन सकती है। इसलिए हमारे पास चार से पाँच मैंने कंडीशन लिखी है। सबसे पहली कंडीशन क्या आपका six percent of valid vote and win at least two seat, ये दोनों ही कंडीशन को पूरी करनी पड़ेगी। अभी इलेक्शन जो होगा आपका वो स्टेट असेंबली का होगा, जैसे हरियाणा हरियाणा का इलेक्शन हो गया, यूपी यूपी का इलेक्शन हो गया, ऐसे आपका हर एक स्टेट की असेंबली का इलेक्शन जो है उसको हम लोग स्टेट असेंबली इलेक्शन कहते हैं। तो स्टेट असेंबली इलेक्शन में कोई भी political party six percent vote को गेन करती है और इसके साथ साथ दो सीटें अगर जीत जाती है तो उसको रिकॉग्नाइज कर दिया जाता है स्टेट political party. अब स्टेट political party को रिकॉग्नाइज करने के लिए हमारे पास क्या बना होगा, स्टेट इलेक्शन कमीशन। इसके लिए कौन बना हुआ आपका, इलेक्शन कमीशन बना हुआ है। और वहाँ पे क्या बना आपका हमारे पास, वो इलेक्शन कमीशन हमारे पास नेशनल लेवल पे भी हमारे पास इलेक्शन कमीशन होता है आपका, यहाँ पर आपका स्टेट लेवल पे लोकल गवर्नमेंट्स के पार्टीज को रिकॉग्नाइज करने के लिए हमारे पास होता है। सो सिक्स परसेंट सीट, एक असेंबली का इलेक्शन हो रहा है आपका, जैसे मान लो हरियाणा का इलेक्शन हो रहा है आपका, नाइन्टी सीटें हैं, नाइन्टी सीट में जितने भी हमारे वैलिड वोटर्स हैं उसका सिक्स परसेंट आपके वोट आने चाहिए, राइट। और दूसरा, उस नब्बे सीटों में से एटलीस्ट दो सीटें वो आपका जीतता है तो हमारे पास वो क्या बन जाती है, आपकी एक स्टेट political party बन जाती है। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है आपकी, ये एक ये इनमें से कोई भी एक कंडीशन पूरी कर दे, अगर वो इन पांचों कंडीशन में से कोई भी अगर एक कंडीशन पूरी हो जाएगी तो वो हमारे पास स्टेट पार्टी बन जाएगी। दूसरा क्या हमारे पास, six percent of vote and one seat in Lok Sabha general election, या फिर दूसरा है आपका जब लोकसभा का इलेक्शन होता है और वो political party अगर इलेक्शन लड़ती है तो क्या करे, छः परसेंट जो लोकसभा का इलेक्शन हो रहा है वो जीते और एक सीट को विन करे। दोनों कंडीशन कंप्लीट करनी पड़ेंगी, कोई भी छः परसेंट सीट और सो छः परसेंट वोट और एक सीट आपकी लोकसभा के इलेक्शन में अगर जीत जाती है तो भी वो हमारे पास क्या बनेगी, स्टेट political party बन जाएगी। अगला क्या आपका, win three percent of the seat, जो सीटें होती हैं मतलब किसी भी स्टेट में मान लो जितनी भी सीटें हैं आपका, जैसे हरियाणा में नाइन्टी है तो उसका थ्री परसेंट, ऐसे यूपी में तो उसका थ्री परसेंट, और या फिर three seats into the assembly general election, या फिर हर एक स्टेट के अंदर जब इलेक्शन होता है तो उसमें अगर जितनी सीटें हैं उनमें से सिर्फ तीन सीटें अगर वो जीत जाती है कोई भी political party तो उसको स्टेट political party कहा जाएगा। I hope you are getting it, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए हमारे पास। नेक्स्ट हमारे पास win at least one out of twenty five seats from a state in a Lok Sabha election. ये अब हमारे पास आता है कि अगर किसी स्टेट में, जैसे हमारे स्टेट में जो इलेक्शन होता है आपका लोकसभा के लिए, उसमें हर एक पच्चीस सीट में से एक सीट अगर वो जीतती है तो भी वो हमारे पास क्या बनेगी, आपकी स्टेट पार्टी बनेगी। और इलेक्शन कौन सा होगा, लोकसभा का इलेक्शन होगा। बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना आपका, लोकसभा का इलेक्शन मतलब एमपी के लिए होता है आपका, असेंबली का इलेक्शन जो होता है आपका वो सीएम के लिए होता है हमारे पास। अगला हमारे पास एक और ऑप्शन दिया गया आपका, secure at least eight percent of the total valid vote in an assembly और लोकसभा इलेक्शन, या फिर बिल्कुल ही आपका कोई भी political party, चाहे वो आपका असेंबली का इलेक्शन हो चाहे वो लोकसभा का इलेक्शन हो, अगर उसमें टोटल वोट का उसको अगर एट परसेंट वोट मिल जाते हैं तो वो हमारे पास स्टेट political party बन जाती है। तो ये हमारे पास हम क्राइटेरिया था। एक बार फिर से आपका सिक्स परसेंट और टू सीट असेंबली इलेक्शन के लिए, सिक्स परसेंट सीट और एक, सॉरी सिक्स परसेंट वोट और एक सीट लोकसभा इलेक्शन के अंदर होना चाहिए, थ्री परसेंट ऑफ द सीट और three seats into the assembly election, तीन सीटें या फिर तीन परसेंट वोट असेंबली इलेक्शन के अगर वो अटेंड करती तो भी वो हमारे पास स्टेट पार्टी बनेगी।
हर 25 सीट में से अगर एक सीट वो निकाल लेती है पर्टिकुलर स्टेट के अंदर तो वो भी हमारे पास क्या बन जाती है आपकी लोकसभा इलेक्शन के अंदर, तो वो भी हमारे पास, अ, स्टेट पार्टी बनेगी। और चाहे असेंबली का इलेक्शन हो, चाहे वो आपका अ, स्टेट, अ, लोकसभा का इलेक्शन हो, दोनों ही इलेक्शन के अंदर अगर कोई भी political party 8% vote secure कर लेती है तो वो हमारे पास बन जाती है state party. So this is all about the state political party. State political party के बारे में था। इसके अलावा भी अगर आपको कोई क्वेरी होती है, कोई कन्फ्यूजन होती है, तो please you can make call to me और आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मैंने बार बार आपको एक ही बात बोली है आपकी कि हो सकता है थोड़ी डिले हो सकती है, but you will get your answer. आपको आपके आंसर ज़रूर दिए जाएंगे आपके। That's all for the day. See you next time, bye, see you. I hope आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हैं।